आरेने स्कुलकर महुद है दुनिया में एन्वार्मेंट की चर्चा तो लंबे हर्से से होती लेकिन पिछले कुछ वर्षों से सामान ने मानवी के जीवन में उसका इंपेक्ट महसूस हो और उसके कारण सब्दूर एन्वार्मेंटिक चिंता का विश्य बना हुआ है और मानवजाद के सामने चलेंज है कि इस समस्या के समाधान के लिए इस प्रकार से रास्ते हो जेंए अभी पैरिस में कोप ट्विंटी वन के समय विश्व के नेताओं ने मिलकर के संकल्प किया उसका तो महत्व है है लेकिन वहां दो महत्वों को इनिशेटिव नहीं गए एक इनोवेशन की दिशा में काम करना हूं ताकि हम फॉसिल फ्यूल से मुक्तव होकर के एनर्जी में किस प्रकार से आगे भने युएस फ्रांस इंडिया तीनों ने मिलकर के इनिशेटिव लिया है इनोवेशन का बिल गेट फांडेशन भी उसके साथ जुड़ा है इसके एक सकारात्मक परणाम भविश्वे देखने को मिलेंगे कि दूसरा महत्तों नेड़े वहां हुआ कि दुनिया में करीब 122 देश ऐसे हैं कि जहां 300 दिन से जादा सूरत तपता है सूर्य प्रकास का लाप 300 से जादा इन देशों को 300 दिन से जादा मिलता है भारत के इनिशेटिव से उन देशों का एक संगठन हुआ है और उस संगठन का हेटक्वाडर भारत में रहने वाला है और सूर्य उर्जा का उप्योग भविश्य में कैसे किया जाए उस पर यह देश मिलकर के काम करने वाले हैं मेक इन इंडिया का हमारा जो इनिशेटिव है उसमें आज एक नया नजराना यह दुनिया को भी काम आने वाला है क्योंकि बैटरी के नए प्रकार से रचना कैसे हो बैटरी के लाइप कैसी जादा हो और बैटरी कॉसिफेक्ट्यू कैसे हो इस पर रिसर्च हुआ है और उसका नतीजा है कि पुरानी बस में थोड़ा सा खर्च करके अभी आपने देखा होगा बस चल रही थी आवाज कहीं नहीं आ अगर बस चालू करें तो पता चलेगा कि चालू है अभी तो उसकी जरासी भी आवाज नहीं है और पॉलिशन का तो उसको कोई अवसरी नहीं है अभी तो सामसाथ लोगों को इसका लाब मिलेगा लेकिन अगर स्टार्ट अप इंडिया स्टेंड अप इंडिया में अगर नई पीडी के लोग इस बैटरी बनाने के काम में आएंगे आगे तो बहुत तेजी से हम हमारा पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टेम है उसमें इस नई रचना को ला सकते हैं हमारे नितीन जी को इन विश्व गते हुए कैसे आगे बढ़ा जाये उसमें सफल प्रयास है उन को बधाई देता हूं और इंश्मित्रा जी समस्ट के सदन के कायरकाल के सीवाय भी कुछ न कुछ नयापन देने का प्रयास किया है उसमें एक नया नजराना जूड रहा है उनको भी बधाई धन्यवाद